Good evening everyone, welcome back to my channel. Hello बोलो सिद्धार्थ। इसकी हालत तो बेचारे की ख़राब हो रखी है, तबीयत ख़राब है, फीवर आ गया है, वो जला के बैठा हुआ है सुबह से ही है।
तबीयत खराब हुई है तो इसको और
हाँ, इतना एडवांटेज, तरह तरह के खाने, तरह तरह के स्नैक्स,
हाँ। ये सारे बच्चे के साथ ही ये मुझे पता है, थोड़ा पढ़ाई से बच गए, थोड़ा कीबोर्ड से बच गए।
मैगी खाया गया है, पूरा दिन स्नैकिंग चल रहा है और पूरा दिन टीवी चल रहा है।
चल बोना बिल्कुल नहीं।
अभी ऐसा चल रहा है। और क्या कहते हैं, हम लोग तैयारी करने जा रहे हैं। कल हम हमने इनवाइट किया है गेस्ट को, होने वाली है बिरयानी पार्टी। तो अभी हम लोग जा रहे हैं ना चिकन बिरयानी की तैयारी करने के लिए, दोनों मिल करके। चिकन मंगा के रख लिया है, उसको मैरिनेट करके अभी रख देंगे। कल शाम से बनाना मैं स्टार्ट करूँगी, बट मैरिनेट करके फ्रीज़र में डाल देंगे।
नीचे क्या लगा है वो दिखाते वक्त मैंने?
पता नहीं नीचे गई कहाँ, कुछ होगा, हम गए ही कहाँ नीचे।
कैनोपी टाइप लगाया है कुछ? सब्जी फ्री सब्जी फ्री में तो नहीं बांट रहा है, कुछ फ्रेश फ्रेश लिखा हुआ था।
फ्री में कुछ नहीं मिलता है, एडवाइस देते हैं लोग फ्री में बस, और कुछ नहीं मिलता।
सही है रिचो।
<laughs> तो बस अभी हम करते हैं, रेडी करते हैं तैयारी। और ये तो बनेगा नॉनवेज वाला, कुछ मैं वेज भी बनाऊंगी स्नैक्स में, वो कल बनाऊंगी मैं स्टार्टर में।
हाँ तो जल्दी कर लो क्योंकि वो रेंट पे जो लिया है उसको आज मेरे को फिनिश करना है। कल टाइम है।
और हमने कल रेंट पे मूवी ली है मिशन इम्पॉसिबल, जो हम देख नहीं पाए, फिनिश करना इम्पॉसिबल हो गया हमारे लिए। थोड़ी देर हमने देखा, फिर नींद आने लगी, चले गए। तो अभी आज वो पूरा करना है।
अभी तक फूल ये फ्रेश लग रहा है यार, मतलब गुलाब को अगर छोड़ दो तो।
हाँ हाँ, गुलाब वो हो गया, लेकिन ये फिर भी अच्छे लग रहे हैं, हालांकि अब ख़राब हो चुकी है हालत, अब हटा देना चाहिए।
बट इसके ऊपर ये छोटे छोटे ये कहाँ से आ गए छोटे छोटे कीड़े टाइप?
क्या ये वो तो आएंगे ही ना, फूलों पे तो ऐसे ही मंडराते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं तैयारी। वो भी बनाना है, बिरयानी का मसाला भी बनाना है, ख़त्म हो गया।
तो वो तुम बना लो, उसके बाद मेरे को बुलाना ना। अच्छा वो तो बाद में बने,
नहीं वो तो उसमें पड़ने की ज़रूरत नहीं है, वो तो चावल में पड़ेगा बाद में।
तो जल्दी करवाओ जो भी काम करवाना है।
तो ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट अभी करते हैं ना। तो चिकन को मैरिनेट करके हम लोग आज ही रख देंगे। आ, कल वैसे डिनर है, लेकिन जितना ज़्यादा मैरिनेट करके चिकन मटन जैसी चीज़ों को आप रखो ना, उतना ज़्यादा स्वाद उसके अंदर आता है। और वैसे भी फ्रिज में रहना है। तो यहाँ पे ढेर सारा जिंजर गार्लिक मैंने साफ़ कर लिया है और इसको मैं ग्राइंड करने वाली हूँ। तो चिकन, मटन, सोया, पटैटोज़, पनीर, ये सब ना एक अच्छी मैरिनेशन मांगता है। अगर आपकी रेसिपी मैरिनेशन की डिमांड कर रही है, कोई ऐसी रेसिपी है जिसमें मैरिनेशन किया जाता है, तो जितनी देर आप मैरिनेट करके रखो, स्टैंडर्ड होता है कि ओवरनाइट आप मैरिनेट कर लो। कुछ रेसिपीज़ हैं जो मैंने देखी हैं, खासकर जो वेस्टर्न कल्चर में आ, बनाया जाता है नॉनवेज, उनमें बहुत सारी ऐसी रेसिपीज़ हैं जिसमें दो दो दिन तक स्पेशल इंग्रेडिएंट मैरिनेट करके रखे जाते हैं।
तो इसीलिए मैरिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर चिकन मटन से कुछ बना रहे हैं और चीज़ों का तो उतना नहीं तो इसको मैरिनेट अच्छे से टाइम दे के करें। अगर आपके पास टाइम है ना तो फिर उसका बेस्ट फ्लेवर निकल के आता है। तो यहाँ पे जिंजर गार्लिक का पेस्ट हो गया और तो सारे मसाले जाएँगे, साथ ही थोड़ा सा बरिस्ता भी जाता है। तो यहाँ पे मैंने अनियन भी स्लाइस करके इनको फ्राई कर लिया है और दो किलो यहाँ पे चिकन है तो उसके हिसाब से सारी चीज़ें थोड़ी ज़्यादा ज़्यादा ही जाएँगी। तो ढेर सारा पहले तो हमने डाला है जिंजर गार्लिक का पेस्ट, थोड़ा सा इसके अंदर सॉल्ट, नमक भी डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा जाएगा। थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा ज़्यादा करके कश्मीरी रेड चिली मैंने डाला है। साथ ही ये जो बरिस्ता बनाया था एक मुट्ठी भर के, आप ये भी इसमें ऐड कर दीजिए। और दही काफ़ी सारा जाएगा क्योंकि क्वांटिटी चिकन की ज़्यादा है। तो फोर हंड्रेड ग्राम्स का जो पैकेट आता है उसमें बस एक चम्मच छोड़ के लगभग मैंने सारा का सारा ही इसके अंदर ऐड कर दिया था। अच्छे से मिक्स करिए इसको और ढक करके बढ़िया से इसको आप फ्रिज में डाल दीजिए। और ये इतना बढ़िया बिरयानी बन के तैयार हुआ था ना, मैं क्या बताऊँ, सबको इतने मज़े आए ना खा के, सबने इतनी तारीफ़ की तो बहुत अच्छा लगा। मतलब जिसके लिए आप बनाओ ना डर सा लगता है, कोई ऐसी चीज़ बनाओ ना तो डर लगता रहता है अंदर से, पता नहीं कैसे टर्न आउट होगी। और जब उसको इंजॉय करते हैं लोग तो वो फीलिंग बहुत अच्छी होती है। तो ये हो गया फ़िलहाल नेक्स्ट डे। और अभी तो मैं हस्बैंड के टिफ़िन की कर रही हूँ तैयारी, जिसमें मैंने दाल चढ़ाई हुई है, देखिए बन भी चुकी है वो। इधर गोभी की भुजिया बना रही हूँ, तो गोभी गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए रखी हुई है। और मूली के पत्ते जो होते हैं उनकी भाजी टाइप की थोड़ी सी बना दी। मूली जब भी लाती हूँ ना मैं उसके पत्ते कभी भी थ्रो नहीं करती, टाइम ना मिलने की वजह से कभी कभार एक दो बार फेंकती हूँ तो फेंकती हूँ, नहीं तो उसके कोमल कोमल पत्ते निकाल के उनकी थोड़ी सी भुजिया ज़रूर मैं छौंक देती हूँ, बहुत अच्छी लगती है, चाहे दाल हो चाहे रोटी हो, सबके साथ ही बहुत अच्छी जाती है। और यहाँ पे सिंपल सी जो भुजिया होती है ना गोभी की, वही मैं बना रही हूँ, विदाउट आलू, सिर्फ गोभी गोभी की बना रही हूँ।
हो चुकी है कि जहाँ भी जो भी खाता हूँ ना या तो किचन में ला के रख देता हूँ या वहीं छोड़ देता हूँ क्योंकि कूड़ा यहाँ है ही नहीं।
हम्म। उसको डस्टबिन बोलता है। गुड इवनिंग एवरीवन। कल रात को थोड़ा सा शूट किया था, उसके बाद सीधा आज मैं शाम को आपसे मिल रही हूँ। टाइम हो गया चार बज के दस मिनट और लंच का सामान थोड़ा सा यहाँ बिखरा पड़ा है। और मैंने ना तीन बजे, पौने तीन बजे नहाया है आज। काफ़ी साफ़ सफाई का काम था, वो सारा निपटा करके नहाया तो इतनी ठंड सी लग रही है, ऐसा लग रहा है जैसे ठंड ऐसे छाती में समा गई हो। तो मैं चाय बनाने जा रही हूँ, चार बज गया। इतनी देर से मैं ओढ़ करके लेटी हुई थी नहाने के बाद, मैं और सिद्धार्थ थोड़ी देर लेटे हुए थे। तो अब ठंड जा ही नहीं रही है, जा ही नहीं रही है, तो अब हम चाय बनाने जा रहे हैं। ये भी पिएगा। तुम पीछे से क्या एक्शन कर रहे थे वैसे?
प्लीज़ मुझे ट्यूशन नहीं जाना। कुछ नहीं।
कुछ तो कर रहे थे तुम।
अब मतलब वो कमेंट्स में बता देंगे लोग।
कमेंट्स में लोग बता देने से पहले मैं एडिटिंग में देखूंगी।
ट्यूशन की छुट्टी ले लूँ? हाँ।
ओ
हाँ क्लास भी है ना।
ले ले। आज क्लास कहाँ है?
छह बजे क्लास है ना।
आज नहीं है।
कैंसिल हो गई?
हम्म।
तब क्यों नहीं जाऊँगा?
एक बार पापा से पूछ लो, क्योंकि पापा ने बोला था परसों के लिए हो गई है शिफ्ट। एक तो ऐसी ठंड लग रही थी, पानी के छींटे और पड़ गए इसके ऊपर पानी निकालते हुए।
तब तो जाना है तो आप मम्मी से
और आजकल ना मैं एकदम मसाले वाली चाय बनाती हूँ, सब कुछ डाल देती हूँ उसमें।
क्योंकि मेरी मेरी मम्मा मेरी हेल्थ को केयर करती है। I love my mummy.
ओहो ओहो, ये बटरिंग क्यों हो रहा है?
नहीं ट्यूशन अगर मेरी क्लास नहीं है तो मैं ट्यूशन जाऊँगा। मतलब नहीं जाऊँगा ओके मतलब ओके जाऊँगा।
ट्यूशन ना जाने के लिए हो रहा है ये सब कुछ।
चलो मैं पापा को कॉल करने का मन करता है।
हम्म
एकदम पंद्रह बीस मिनट हो जाए तो चेस निकाल के खेल लिए है ना?
हम्म। इसमें डाल दिया मैंने काली मिर्च, फिर डालेंगे दो लौंग, दो इलायची, अदरक भी जाएगा इसमें। चुपचाप ट्यूशन चले जाओ तुम।
देखो क्लास हुई तो मैं नहीं जाऊँगा। तो चला जाऊँगा पार्क। अच्छा यार एक चीज़ पूछूँ? सुबह जब आपने मेरा टीवी बंद करवाया था उससे पहले तो आप मुझे कुछ बोल नहीं रहे थे।
हम्म हम्म। चाय पीने के बाद ना फिर मैंने तैयारी स्टार्ट कर दी। देखिए जब बिरयानी बनता है ना तो बिरयानी के साथ में, बिरयानी एक अपने आप में ना प्रॉपर मील होता है, फुल मील है। इसके अंदर आपको कुछ अलग अलग चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है। और जब सामने बिरयानी होती है ना तो बिरयानी ही इंसान खाता है और जो चीज़ें हैं अदर चीज़ें वो उसको दिखती नहीं है। तो इसीलिए मैं बिरयानी के साथ और बहुत सारी ओवरलोड चीज़ें नहीं कर रही हूँ। जैसे कि छोले भटूरे हो गए, वो अपने आप में एक प्रॉपर मील हो जाता है। अब उसके साथ आप दाल मखनी बना दोगे, ये बना दोगे, वो बना दोगे तो किसी चीज़ का टेस्ट नहीं आता है। और इंसान छोले भटूरे पे सबसे पहले जाता है, मैं खुद भी उसी पे पहले जाऊंगी। तो इसीलिए हम जो बिरयानी बना रहे हैं वो सिर्फ बिरयानी बना रहे हैं और उसके साथ में वो क्या कहते हैं, कोरमा जो होता है ना, कोरमा जो ग्रेवी है वो ज़्यादा करके बनाएंगे तो बिरयानी के साथ में कोरमा बहुत अच्छा लगता है। आ, सालन टाइप का जो होता है तो वो हो जाएगा। बस इसके अलावा हम मेन कोर्स में कुछ नहीं रख रहे हैं। आ, मैं स्टार्टर में बनाने वाली हूँ चीज़ बॉम्ब्स, तो उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। उसकी तैयारी भी मैं शुरू कर चुकी हूँ। जैसे आपने देखा मैंने कॉर्न को उबलने चढ़ा दिया है। इधर आ, मैं अब बनाने जा रही हूँ मसाला बिरयानी का, एकदम फ्रेश बनाती हूँ। मसाला जब भी कभी किसी को खिलाना होता है या इनके ऑफिस वगैरह के लिए जब भी बिरयानी जाती है तो मेरे पास चाहे रखा हो मसाला, मैं उसको नया बनाती ही बनाती हूँ, क्योंकि फ़्रेश मसाले का जो टेस्ट आता है ना खाने के अंदर वो अलग ही लेवल का होता है।
तो यहाँ मैंने देखे कि कुछ मसाले जो हैं वो रिफ़िल की ज़रूरत है तो फटाफट मैंने उनको रिफ़िल भी कर डाला है और जो भी कटिंग, चॉपिंग से रिलेटेड काम है वो सब मैं कर रही हूँ। जैसे शिमला मिर्च मैंने कट की है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं चीज़ी बॉम्ब बनाने की तैयारी। चीज़ का बॉम्ब बनाएंगे, एकदम बॉम्ब की तरह होता है, जैसे आप बाइट करोगे बस्ट हो जाएगा आपके मुंह में, चीज़ चीज़ बहुत अच्छी लगेगी ये वाली रेसिपी। तो यहाँ पे एक नॉन स्टिक पैन के अंदर मैंने थोड़ा सा ऑयल और बटर का मिश्रण लिया है, आप सिर्फ बटर भी ले सकते हो। इसके अंदर दो टेबलस्पून मैंने ऐड किया है आ, मैदा। ये एक तरीके का वाइट सॉस बनेगा, बट थोड़ा सा ये थिक बनने वाला है। अभी हम इसको जैसे वाइट सॉस बनाते हैं ना, हल्का हल्का कलर चेंज हो जाए, खुशबू आ जाए, तब तक हम इसको रोस्ट करके फिर दूध ऐड कर देते हैं। ठीक वैसे ही आपको यहाँ भी करना है, बेसिकली वाइट सॉस ही हम बना रहे हैं। तो इसमें धीरे धीरे करके आपको दूध डालना है और ये थिक थिक बनेगा, एकदम एकदम सूपी सूपी जैसा नहीं बनेगा, थोड़ा थिक रखना है क्योंकि ये स्टफिंग के अंदर जाना है, तो बहुत ज़्यादा दूध आपको नहीं डालना है। धीरे धीरे डाल करके देखिए और थोड़ी थिकनेस रहे तब आप स्टॉप हो जाइए। अभी हम इसको ना दो मिनट ढाई मिनट और पकाएंगे। तो इसी बीच में मैंने इसके अंदर जो शिमला मिर्च चॉप करके रखी थी छोटी छोटी वो ऐड कर दी है। साथ ही एक गार्लिक का पाउडर है, ये काफ़ी ज़रूरी है, गार्लिक का पाउडर थोड़ा इसमें ज़रूर डालें, बड़ा चीज़ी गार्लिक की फ्लेवर आएगा। तो आधा बड़ा चम्मच मैंने इसमें गार्लिक का पाउडर डाला है और एक चम्मच के आसपास मैंने चिली फ्लेक्स इसके अंदर ऐड किए हैं। ये थोड़े तीखे वाले हैं, थोड़ा कम करके डाल रही हूँ, लेकिन आप और बढ़ा भी सकते हो अपनी लाइकिंग के हिसाब से। इन सबको अच्छे से मिक्स कर दिया, थोड़ा सा सॉल्ट भी मैंने ऐड कर दिया है, साथ ही जो इटालियन सीजनिंग होती है वो भी हम इसके अंदर काफ़ी सारा ऐड कर देंगे और सारी चीज़ों को हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और हाँ, इसके अंदर जो हमने बॉयल कॉर्न करके डाले हैं, बेसिकली ये कॉर्न एंड चीज़ बॉम्ब्स ही हैं, तो कॉर्न भी एज अ मेन इंग्रेडिएंट ही इसमें यूज़ होगा। तो यहाँ पे ऐड कर दिया है हमने थ्री फोर्थ कप के आसपास कॉर्न। और लास्ट में बचा है चीज़। और ये वाली रेसिपी के अंदर ना वो प्रोसेस्ड चीज़ नहीं बल्कि ये मोज़रेला चीज़ ही जाएगा और इसी का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और एक चीज़ पुल जो होता है ना वो बहुत अच्छा आता है। तो ये हमने मोज़रेला डाल दिया। अब इसको डाल करके हम अच्छी तरीके से, अभी गैस फ्लेम ऑन ही है, अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे कि ये पूरे जो चीज़ें हैं ना इनके साथ में अच्छे से कंबाइन हो जाए, मिक्स हो जाए, मेल्ट हो जाए, फिर हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। आप पुल देख सकते हो अच्छे से मेल्ट हो गई है तो चीज़ पुल कितना अच्छा आ रहा है। और इसको हम ठंडा होने के लिए मिश्रण को एकदम साइड में रख देंगे। यहाँ पे बिरयानी का मसाला आ, सारे इंग्रेडिएंट मैंने निकाल करके रख लिए पैन में। इनको हल्का सा रोस्ट करके ग्राइंड कर लूँगी, थोड़ा सा कोर्सली ग्राइंड करना है आपको।
और आ, ये बिरयानी मसाला की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है तो मेरे चैनल का नाम डाल करके उसके आगे लिखेंगे अगर बिरयानी मसाला सर्च करेंगे तो आपको वो रेसिपी मिल जाएगी। स्टेप बाय स्टेप बहुत अच्छे से उसमें बताया हुआ है, एक बार इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने बनाए ब्रेड क्रम्स और मिक्सी का जितना भी काम था वो फटाफट सारा निपटाया। एक साथ मैं कई काम करते जा रही हूँ तो यहाँ पे बिरयानी का जो राइस है उसकी तैयारी कर रही हूँ। बिरयानी का राइस जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एकदम खड़े खड़े बिखरे बिखरे चावल आपको चाहिए रहते हैं, परफेक्ट आपको उसे बॉईल करना होता है, ओवर कुक नहीं होना चाहिए, अंडर कुक नहीं रहना चाहिए। तो इसी वजह से ये काम मैं इतनी बार बिरयानी बना चुकी हूँ, अच्छी भी बन जाती है बट थोड़ा सा धुक धुक होता ही रहता है। तो यहाँ पे बिरयानी राइस भी मेरे उबल गए हैं अच्छे से, इनको मैंने अलग से पसार करके थाली में और खुले बर्तन में रख दिया है, क्योंकि ये अपनी स्टीम से फिर और कुक होते रहेंगे तो वो स्टीम आपको हटाना है। थोड़ा सा पंखे के नीचे रख दो, हल्का सा उसको चलाते रहो फॉर्क से, टूटे नहीं ग्रेन्स लेकिन केयरफुली चलाओगे तो टूटते नहीं है ग्रेन। और अच्छे से इनको मैं कर लूँगी ठंडा। इधर जो है हस्बैंड वो तैयारी कर रहे हैं जो कोरमा बनाने की, चिकन कोरमा, तो उसके लिए चॉपिंग वगैरह प्याज की और होनी थी, वो सब हो गई है। चिकन बिरयानी की रेसिपी भी मैंने कई बार शेयर की है। चिकन बिरयानी, मटन बिरयानी, कटहल बिरयानी, पनीर बिरयानी, आलू बिरयानी, बहुत सारे टाइप की बिरयानी मैं शेयर कर चुकी हूँ। तो वो रेसिपीज़ भी आप जाकर देख सकते हो अगर एकदम प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप चाहिए तो। बहुत अच्छी बिरयानी बनके तैयार होती है, तो वो आप रेसिपी सर्च करके देख लीजिएगा। गेस्ट जो है हमारे वो आठ बजे तक आने वाले हैं। डिनर क्योंकि हमें करना था तो मैं उस टाइम कुछ भी नहीं करना चाहती हूँ, इसीलिए सारी तैयारी मैंने पहले कर ली है कि उस टाइम ऐसे ही बहुत सारे काम भी हो जाते हैं और थोड़ा आदमी बातचीत करेगा, एंजॉय करेगा, पूरा टाइम किचन में नहीं लगा जा पाता है। तो ये जो चीज़ बॉम्ब्स हैं इनको फिल करके और ऊपर से ब्रेड क्रम्स वगैरह लगा करके सब कुछ करके मैं फ्रीज़र में डाल दूँगी और जब वो लोग आएंगे तो फिर निकालूंगी, फटाफट फ्राई करूँगी और चाय वगैरह अगर होगा तो चाय वगैरह बना दूँगी। तो ये जो हमने मिश्रण बना के तैयार किया था कॉर्न का एंड चीज़ का, ये देखिए यहाँ पे रेडी है, अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है। दूसरी तरफ ये स्लरी मैंने बनाई है जिसमें मैंने दो ढाई चम्मच मैदा और वन एंड हाफ टेबल स्पून मैंने इसके अंदर कॉर्न स्टार्च लिया है, थोड़ा सा ब्लैक पेपर, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दिया है, अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। बहुत ज़्यादा पतली या बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद हम लेंगे ब्रेड क्रम्स, इनको भी एक प्लेट में निकाल करके रख लेंगे और साथ ही जो ब्रेड है उनके हमें कॉर्नर्स जो साइड्स होती हैं वो कट करके वो हटा देनी है।
ब्रेड का ना एक स्लाइस आपको लेना है, उसको पानी में डिप करके और जितना भी पानी है उसको सारा निचोड़ करके साइड कर देना है। जैसे कि हम ब्रेड रोल बनाते हैं ठीक वैसे ही। आ, हल्का सा डिप करना है, बहुत ज़्यादा नहीं कि छोड़ नहीं देना उसके अंदर। अच्छे से पानी सारा हटा दीजिए, क्योंकि एक बार और हम इसको एक लिक्विड में डिप करने वाले हैं, वो है स्लरी। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा अगर एक ही बार डिप कर देंगे तो बहुत ब्रेड ना एकदम मशी सॉगी टाइप की हो जाएगी। तो हल्का सा डिप करके निकाला है, स्टफिंग इसके अंदर डाला है और चारों तरफ से इसको अच्छे से सील कर दिया है, स्टफिंग ना दिखे तो बेहतर है। उसके बाद फिर हम इसको स्लरी में हल्का सा डिप कर लेंगे और फिर ब्रेड क्रम से अच्छी तरीके से कोटिंग दे देंगे। और बस ये हमारे चीज़ बॉम्ब्स बन गए। जब इनको आप गर्मा गर्म तेल में से फ्राई करके निकालोगे ना, तो ये अंदर की जो मतलब ये जो सॉस है ना, ये बहुत कमाल का लगता है। चीज़ी, कॉर्न, शिमला मिर्च, इतना अमेजिंग टेस्ट आया था ना इसका। एक बार आप इसको ट्राई करके देखना। बस शर्त ये है कि इसको गर्मा गर्म ही खाना है, ठंडा हो जाता है ना फिर उतना मज़ा नहीं आता। अच्छा ठंडे पे भी लग रहा था, ख़राब नहीं लग रहा था बिल्कुल भी, पर गर्म में जो टेस्ट आता है ना वो अलग ही होता है। जैसे पिज़्ज़ा आप गर्म ही प्रेफर करोगे ना खाना, तो ये भी वही चीज़ है। तो बस इस तरीके से मैं बना बना के और प्लेट में इसको लगा दूँगी और इसको फ्रीज़र के अंदर मैं डाल दूँगी। थोड़ा सा स्टिफ हो जाएंगे, थोड़ा सा सारा जो ऊपर का कोटिंग है वो अच्छे से चिपक जाएगा। रेस्ट देना ज़रूरी है, चाहे फ्रीज़र में दें, चाहे फ्रिज में दें या काउंटर टॉप पे छोड़ दें, थोड़ी देर का रेस्ट ज़रूर दें, आधे घंटे का, उसके बाद ही इसको फ्राई करें। मेरा तो भाई सारा काम हो चुका था, पापड़ वगैरह तल दिया, सिरका के प्याज ऑलरेडी मैं बना चुकी हूँ और जो सैलेड का प्याज कटना है वो भी छील के रख चुकी हूँ, फ्रेश ही काटेंगे हम उसको। तो मैं अपनी क्लीनिंग में लग गई। जब ये कोरमा चिकन का तैयार हो जाएगा फिर मैं असेंबल कर दूँगी बिरयानी को, जो कि तैयार हो चुका है। कितना अच्छा कलर आया है।
नमस्ते आ नमस्ते अंकल।
आ रही है।
चलो
हेलो। खुश हो नमस्ते भैया।
आइए। नमस्ते।
सुबह
आइए।
तुमको क्या करना है?
आपने आपने अपने हाथों से बनाया है?
हाँ?
हाँ?
आपको आपने अपने हाथों से बनाया महकदार।
भाग। हाँ महक आ रही है बढ़िया।
आइए अभी प्रोसेस चलेगा ना इसलिए आइए।
आओ ना बैठो।
अरे वाह सज गया क्रिसमस ट्री।
हाँ मैडम।
हाँ थोड़ा लेट हो गया इस बार से
हाँ हम लोग क्या अभी आज निकला है।
अभी चार पाँच दिन
आइए सर बैठिए।
नहीं तो
पहले ही लगाया।
हाँ थोड़ा गीला है।
प्राप्ति की बर्थडे से पहले ना सज जाता था क्योंकि
नहीं कोई बात
बैठिए।
बर्थडे में ही रहता है ये भी हो जाता है सब सेलिब्रेशन।
महक तो आ रही लेकिन।
देखिए खा के देखिएगा अभी।
और आपने तो सीधा कोरमा के बाद गेस्ट आने की क्लिप देख ली, लेकिन उससे पहले हम अपना सारा बिरयानी वगैरह जो असेंबलिंग है ना, वो सब हम कर चुके थे। आप देख सकते हो एक साइड कुकर में बिरयानी हमने दम पे चढ़ा रखी है और पीछे की तरफ जो बड़ा पॉट है ना हस्बैंड का, उसमें हमने दम देने के लिए बिरयानी चढ़ा रखी है दो जगह। पूरा किचन तो क्लीन था, बस ये साइड क्योंकि बहुत ज़्यादा इस पर अभी काम चल रहा है तो थोड़ा ऐसे ही है। चिकन का कोरमा जो है वो हमने निकाल लिया था और ये कोरमा हम एज अ ग्रेवी जो है वो परोसेंगे बिरयानी के साथ में। अब भाई मैं तो खाऊंगी नहीं चिकन बिरयानी, तो मैंने अपने लिए राइस अलग कर लिया था और मैंने अपने लिए पनीर भी इस बीच में मैरिनेट करके रख दिया था, तो पनीर की बिरयानी मैं बना रही हूँ। तो पीछे एक चाय के पैन में थोड़ी सी बिरयानी मैंने उधर चढ़ा दी और इधर मैंने तैयारी शुरू कर दी स्टार्टर की। स्टार्टर भी रचना एंड फैमिली सबको बहुत पसंद आया और बिरयानी भी बहुत अच्छी लगी। तो बिरयानी तो ऑलरेडी चैनल पे है, देख लो जाके, और ये स्टार्टर की रेसिपी तो ज़रूर ट्राई करना। तो इनको मैंने दो शेप में बनाया था, एक रेक्टेंगल और एक ऐसे बॉम्ब्स टाइप में बनाया था, क्योंकि जो रेक्टेंगल टाइप है ना ये बच्चों के खाने के लिए थोड़े कन्वीनियंट होते हैं। तो बस यही थी आज की वीडियो। होपफुली आप लोगों ने खूब इंजॉय किया होगा इसको। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.